जैहन दोस्तो, स्वागत है आपका SSB Crack Exams में आज के विडियो में हम देखेंगे कि रेंजर पैच क्या होता है जो कुछ ओफिसर्स अपनी युनिफॉर्म पर पहनते हैं दोस्तो, रेंजर स्कूल से ग्राजवेट होने वाले ओफिसर्स और सोल्जर्स अपनी युनिफॉर्म की 22 स्लीव के उपरी कंधे के ओर रेंजर पैच पहनते हैं आएए जानते हैं ये रेंजर स्कूल क्या है युनाइट स्टेट आमी रेंजर स्कूल जहां 62 डेस का यूनिट टैक्टिक और लीडर्शिप कोर्स होता है जोकि सोल्जर्स के अंदर फंक्शनल स्किल्स डेवलप करता है ताकि सोल्जर्स दुश्मनों को क्लोस कॉमबाट्स और डिरेक्ट फायर बैटल्स में अपनी सक्षमता दिखा सके रेंजर स्कूल आरमी का सबसे मुश्किल कोर्स है जहां 62 डेज के लिए सोल्जर्स ना सिर्फ अपनी फिजिकल बलकी मेंटल लिमिट्स भी पुश्करता है ये ट्रेनिंग सब के बसकी नहीं क्योंकि ये मेंटली काफी जादा एक्जॉस्टिंग है ये कॉर्स तीन फेज में रन होता है पहला फेज है बीनिंग फेज जो की होता है कैम्प रोजर्स एन कैम्प डार्बी जॉर्जिया में जहां स्टूडेंस स्क्वाड ओपरेशन, पत्रोल बेस ओपरेशन और अमश मिशन में ट्रेन किये जाते हैं दूसरा कैम्प जॉर्जिया के कैम्प मेरल में कंड़क्ट किया जाता है जहां स्टूडेंस पहाडों में अपनी प्लटून टैक्टिक्स की ट्रेनिंग पूरी करते हैं ranger student अपनी स्क्वाड लीड करने में और Platoon Operations में माहिर होते हैं Rangers किसी भी climatic condition में अपनी Operations को Conduct करने में नेत्रत्व करना ranger school में Soldiers, Mariners, Sailors और US Army के Airmen के साथ कुछ खास चुनिंदा Military Students भाग ले सकते हैं अगर हम अपने देश का इक्जाम्पल लें तो 1975 में जैनरल वी के सिंग दो में से एक आफिसर थे जिन्हें युनाइट स्टेट आमी रेंजर स्कूल जाने के लिए चुना गया था इस कोर्स के दोरान उन्हें 75th रेंजर रेजमिंट की विस्की कमपनी में रखा गया था चुकि वो रेंजर स्कूल से ग्राजवेट हुए थे तो उन्हें ये खास रेंजर टाब युनिफर्म पे पहनने की अनुमती मिली थी दोस्तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई हो तो इसे आप दूसरे आस्परेंट के साथ भी शेर करें साथ में सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल SSB Crack Exams को मिलते हैं अगली वीडियो में जैहिन अगर आप एक डिफेंस एस्परेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, FCAT जैसे exams के लिए प्रिपेर कर रहे हैं तो आप SSB Crack Exams के कोर्स को चेक करना ना भूलें आप हमारी learning application को Google Play Store से भी डाउनलोड कर सकते हैं